तो welcome dear students, brilliant knowledge में फिर से एक बार आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग samajik vigyan के एक महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है, इसको समझिए। वन मतलब जंगल एवं वन्य जीवों, मतलब वैसा जीव जो वन में रहता हो, जंगल में रहता हो, उसको वन्य जीव बोलेंगे। तो वन्य जीवों के महत्व का विस्तार से मतलब डिटेल से वर्णन कीजिए, यानी बताना है। सुनिए, हमें वन के बारे में भी बताना है, वन का क्या महत्व है, अपने लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है, और वन्य जीवों का यानी वन में रहने वाले जीवों का क्या इंपॉर्टेंस है, उसी के बारे में विस्तार से बताना है, विस्तार से वर्णन करना है। तो आइए उत्तर में यहाँ पे देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, वन प्रकृति का अमूल्य उपहार है। उपहार का मतलब होता है इनाम, प्रकृति का मतलब होता है कुदरत, नेचर। यानी ये जो वन है, ये जो पेड़ पौधे हैं, जंगल जो है, प्रकृति का, ईश्वर का अमूल्य उपहार है। मतलब ऐसा उपहार, ऐसा इनाम जो अमूल्य हो, जिसका कोई कीमत ना हो, जिसका कोई मूल्य ना हो। यानी वो इतना इंपॉर्टेंट है, प्रकृति द्वारा दिया गया वन इतना इंपॉर्टेंट है कि उसका कोई मूल्य हो ही नहीं सकता है, इतना कीमती है। आगे देखिए, वन एवं वन्य जीव मानव को आदिकाल से पालते आ रहा है। आदिकाल का मतलब क्या? जब मनुष्य का इस धरती में रहना शुरू हुआ था तब से अब तक वन और वन्य जीव ही मानव को पालते आ रहा है। वो कैसे समझिए, वन में पेड़ पौधे आते हैं, आप चावल खाते हैं, गेहूं खाते खाते हैं, वो कहाँ से प्राप्त होता है? वन से ही प्राप्त होता है ना, पौधे से प्राप्त होता है। तो पौधे को ही, वृक्ष को ही तो हम वन बोलते हैं। और बहुत सारे लोग जो मांसाहारी होते हैं वो वन्य जीवों से भी भोजन प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार वन एवं वन्य जीव आदि काल से हमें हमारा पेट भरते आ रहा है, हमें, हमें पालते आ रहा है। आगे देखिए, मनुष्य के बीमार होने पर भी जीवनदायी, जीवनदायी मतलब जीवन देने वाला, लाइफ को देने वाला औषधि मतलब दवाई इन्हीं वनों से प्राप्त होता है। यानी जब हम बीमार पड़ते हैं ना, बहुत सारे जीवनदायी औषधि ऐसे हैं, दवाई ऐसे हैं जिसे हम वन से ही प्राप्त करते हैं, जंगलों से प्राप्त करते हैं। आगे देखिए, हमारे तीन मूलभूत आवश्यकताएं, यानी हमारा तीन मूलभूत आवश्यकताएं भोजन, वस्त्र और आवास, यानी रोटी, कपड़ा और मकान, यानी तीन मूलभूत आवश्यकताएं। पेट भरने के लिए भोजन चाहिए, शरीर को ढकने के लिए या विभिन्न मौसमों से ठंडा से बचने के लिए वस्त्र चाहिए और रहने के लिए आवास यानी घर चाहिए। जहां हम रहते हैं उसको आवास बोलते हैं। तो ये तीन मूलभूत आवश्यकताएं हमें कहाँ से प्राप्त होता है? वन एवं वन्य जीवों से ही प्राप्त होता है। इसी बात को यहाँ आगे लिखा है कि ये मूलभूत आवश्यकताएं, यानी ये जो तीन मूलभूत आवश्यकताएं हैं, ये मानव वन तथा वन्य जीवों से ही प्राप्त करता है। यानी हम भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं? चाहे तो वन से या वन्य जीवों से। वस्त्र, देखिए अभी बहुत सारा जो है आर्टिफिशियल यानी मानव निर्मित वस्त्र का निर्माण हो रहा है, लेकिन पहले के ज़माने में जो वस्त्र था बिल्कुल जो है वो पेड़ पौधे से ही प्राप्त होता होता था, जैसे कपास से वस्त्र का बनाना। आवास, रहने के लिए घर जो पहले बनाते थे वो लकड़ी वगैरह का होता था। आगे देखिए, यहाँ तक तो हो चुका है। दुनिया के क्या दुनिया के विकास के साथ साथ बहुत सारे उद्योग धंधे को उत्पादन हेतु, मतलब उत्पादन हेतु मतलब उत्पादन के लिए बहुत सारे उद्योग धंधे को उत्पादन हेतु मतलब उत्पादन के लिए कच्चे माल की आवश्यकता होती है। मतलब उद्योग धंधे मतलब कल कारखाने में किसी वस्तु का उत्पादन करेगा, जैसे बिस्किट बनाएगा तो उसके लिए क्या चाहिए? गेहूं चाहिए, तो गेहूं कच्चा माल हो गया। उसी तरह चिप्स बनाने के लिए आलू चाहिए तो आलू क्या हो गया? कच्चा माल। और आगे बोलता कि ऐसे उद्योग ऐसे उद्योग धंधे कच्चा माल के लिए वन वन एवं वन्य जीवों पर ही निर्भर रहता है। यानी ये जो आप आलू के बात बोले और जो कि गेहूं के बात बोले तो ये कच्चा माल है ना, ये कच्चा माल कहाँ से प्राप्त होता है? वन से ही तो प्राप्त होता है, पेड़ पौधे से तो ही प्राप्त होता है। तो इसलिए यहाँ पे कहा गया कि उद्योग धंधे कच्चे माल के लिए वन या वन्य जीवों पर निर्भर रहता है, उसके भरोसे में रहता है। आगे क्या देखिए, पर्यावरण को संतुलित बनाए रखने के लिए, पर्यावरण को बैलेंस में बनाने के लिए कि ज़्यादा प्रदूषण वगैरह ना हो के लिए वन एवं वन्य जीवों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। यानी पर्यावरण को संतुलित बनाए रखने के लिए वन और वन्य जीवों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। देखिए, हम सांस लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। विभिन्न कर, कल कारखानों में चिमनियों के माध्यम से कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा जाता है और ये कार्बन डाइऑक्साइड को पेड़ पौधे सांस के मदद से अपने अंदर लेता है और उसको साफ करके ऑक्सीजन छोड़ता है। तो पेड़ पौधे कहीं ना कहीं वातावरण को साफ करता है। देखिए आगे क्या है, आगे यहाँ पे है कि वन भूमि के जल को अवशोषित कर, उसको सोख कर, उसको चूस कर बा-, हमें बाढ़ से बचाता है तथा अच्छा वर्षा भी कराता है। देखिए जहाँ पेड़ पौधे ज़्यादा होंगे वहाँ वर्षा अधिक होता है। ए वन सूर्य के धूप से होने वाली गर्मी को अवशोषित कर गर्मी के प्रभाव को कम करता है। आप देखे होंगे गर्मी के दिन पेड़ पौधों के आसपास गर्मी कम होती है, क्योंकि पेड़ पौधे जो है सूर्य का जो धूप होता है उसके गर्मी को अवशोषित कर लेता है, अपने अंदर ले लेता है, जिससे आसपास जो है ना ज़्यादा गर्मी का प्रभाव नहीं होता है, ज़्यादा गर्मी पता नहीं चलता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।